तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे तमिल मूवी कॉंजरिंग कनपन के बारे में ये एक होरर कॉमेडी मूव है और मुझे इस मूवी की कन से पच्छी लगी तो इस मूवी के मेन लीड में हमें दिखाई देंगे सतीश जिनोंने कनपन का रोल प्ले किया है और फिमेल लीड में है रेजिना कसेंडरा और अलियवरम भी है इसमें और जितने सारे कैरेक्टर्स है इस मूवी में वो सारी अतरंगी है जैसे कि आनन्द राज इनका नाम है डेविल आमस्ट्रॉंग ये वुच्पनी लगा और फिर कनपन की पूरी फैमेली वो भी सारे अतरंगी है इस मूवी में तो बिना किसी स्पोईलर के हम बात करेंगे इस मूवी के वारे में कि केसी है ये मूवी मुझे केसी लगी और क्या आपको देखने चाहिए या नहीं तो मूवी के शुराथ होती है के पी एक सुबा उठता है नल में पाने ना होने के कारण वो सालो बन कूए में से पाने निकलता है और पाने निकलते हुग कूए में से उसे ड्रीम कैचर मिलता है उस ड्रीम कैचर में एक डॉल और पंक भी लगे हुए होते हैं वो अनजने में एक पंक तोड़ देता है और ड्रीम कैचर को फिर से कुए में डाल देता है तो जिस दिन उसने पंक तोड़ा उस दिन उस रात को वो सो जाता है और सपने में देखता है कि वो एक महल में है और उसे वहाँ एक भूत दिखाई देता है जब उसे सपने में चोट लगती है तो उसे असली जिन्दगी में भी चोट लगती है और जब वो उठता है तो उसे ड्रीम कैचर उसे उसके घर में ही मिलता है जो उसने कुए में फेका था तो वो एक्जोसिजम करने वाले के पास जाता है उससे मिलता है और उसे बताता है ड्रीम कैचर के बारे में तो वो बताता है कि वो ड्रीम कैचर श्रापी थे और तुमें पंख तोड़ना नहीं चाहिए था तुमने पंक तोड़ा इसलिए सोने के बाद तुम उस महल में चले जाते हो वो उसे सजेस्ट करता है कि Dream Catcher को छुपा कर रखे पूरी फैमिली से ताकि उसका कोई पंक ना तोड़े क्योंकि अगर किसी ने पंक तोड़ा तो रात को सोने के बाद वो सपने में उस महल में आ जाएगा तुम्हारे साथ लेकिन एक कॉमेडी डॉन होता है जिसका नाम है डेविल आमस्ट्रॉंग ये कैरेक्टर मुझे ज्यादा फणी लगा पूरी मूवी में से तो केपी उससे वो पंक तुड़वाता है और एक फणी कैरेक्टर होता है जो कीट साइकोलोजिस्ट होता है डॉक्टर वो भी उस पंक को तोड़ देता है और तीनो रात को सोने के बाद सपना देखते है उस महल का और सपने में तीनो मिलते है जहां होता है भूट और क्या-क्या होता है इन सब के साथ और कौन-कौन आएगा और कितने लोग उस पंक को तोड़ेंगे और क्या धमाल होती है ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी Conjuring कनपन ये एक अच्छी टाइम पास मूवी है, फनी भी है लेकिन और फनी हो सकती थी मेरे खयाल से आपको अगर कंचन जैसी मूवी पसंद आती है Horror Comedy Movies को आप Enjoy करते हो तो आप इस मूवी को ज़रूर देख सकते हो मुझे तो ये मूवी पसंद आई और शायद आपको भी आजाएगा मैं इस मूवी को देता हूँ 3 स्टार अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में